serial Main Maike Chali Jaungi में एक तरफ जया को देखने आ रहे हैं लड़के वाले, तो दूसरी तरफ समर के साथ जया बिता रही हैं प्यार के पल। समर के साथ बिताई रोमांटिक डेट के बाद क्या बदल जाएगा दूसरी शादी करने का जया का इरादा, आइए देखते हैं।
ये हसीन शाम, ये खूबसूरत पल और ये दिलकश नज़ारा। अपनी दूसरी शादी से पहले जया ने समर को दी शानदार डेट। जया का ऐसा प्यार देखकर समर हुए बेहद इमोशनल। जरा गौर से देखिए, क्योंकि ऐसे नज़ारे बार बार देखने को नहीं मिलते। जी हाँ, serial Main Maike Chali Jaungi तुम देखते रहियो में जया ने समर को दिया है birthday surprise. भाई इसे देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे ये वक्त यहीं थम जाए और दोनों एक दूसरे के साथ प्यार भरे लम्हे बिताएं। पहले तो जया समर का बर्थडे केक कट करवाती हैं, उसके बाद समर को केक खिलाती हैं और समर के मुंह पर जब केक लग जाता है तो उसे भी जया अपने हाथों से साफ करती हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि दो प्यार करने वालों के बीच जब तक कोई तीसरा ना आ जाए तब तक कहानी में ट्विस्ट कहाँ आएगा। और यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जया की होने जा रही है दूसरी शादी और लड़के वालों के आने की तैयारियां घर पर जोरों शोरों से चल रही हैं।
अरे लड़का आ रहा है जया को देखने, दिल्ली का बिजनेसमैन है जय सिंघानिया, सिंघानिया टेक्सटाइल का मालिक। सत्या के किसी पहचान वाले ने बात करवाई थी। वो बाय the chance अपने बिजनेस के सिलसिले में यहाँ आया हुआ है, तो सत्या ने अपने यहाँ बुला लिया।
बाप रे बाप, सासू माँ तो बड़ी फास्ट है, बड़ी तेज निकली।
तेजी तो दिखानी पड़ती है दामाद जी।
इतना ही नहीं, सत्या देवी अपने ही दामाद समर को जया की दूसरी शादी की तैयारियां करने की बात कहती हैं।
किसी बाहर वाले से बचाना हो तो किसी दूसरे बाहर वाले को अपना बनाना जरूरी होता है। लड़का भी आने ही वाला है। तुमने तो कहा ही था कि मैं जया की शादी करा कर ही जाऊंगा, तो देखो दुखी होकर के भाग मत जाना, उसकी विदाई तक जरूर रुकना, घर के कामकाज में हाथ बटाना। लड़की वाले हैं दामाद जी, बहुत काम होता है।
अब कौन सा पति ऐसा होगा जो अपनी ही बीवी को किसी और के नाम का सिंदूर लगाते हुए देखेगा। इसलिए समर चाहते हैं कि जया की शादी उसके सामने ही हो, ताकि जया को ऐसा करते हुए देख समर उन्हें भूल जाएं।
सर मैंने कहा है कि मेरी आंखों के सामने शादी होगी, क्योंकि उसका रीज़न ये है कि अगर समर की आंखों के सामने जया किसी और के नाम का अपनी मांग में सिंदूर डालेगी तो समर को जया को भुलाना आसान होगा, तो इसलिए उसने वो शर्त रखी है कि अब जो शादी होगी समर के सामने होगी।
समर, जया की दूसरी शादी के लिए जय नाम के लड़के की एंट्री होने वाली है, इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
It's a big drama. अभी नया लड़का आने वाला है उसकी लाइफ में, दूसरी शादी की बातें चल रही हैं, तो ड्रामे पे ड्रामा, उसके ऊपर और ड्रामा, और ऊपर नमक में इसमें नींबू मसाला सब डल रहा है। मैं सोच रहा हूँ हमें करते हुए इतना मज़ा आता है तो जो देखने वाले उन्हें कितना मज़ा आता होगा, और शायद इसीलिए TRP भी बढ़ रही है। तो मैं तो ये कहूँगा कि thank you so much, ऐसे हमारे show को देखते रहिए।
समर, आज तो जया ने आपके लिए एक रोमांटिक डेट भी अरेंज की। एक तरफ जया की दूसरी शादी तो दूसरी तरफ आपके साथ ये डेट, क्या वजह है आखिर? अब जया की दूसरी शादी में क्या धमाका होता है ये तो हम भी नहीं जानते हैं, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे कि समर और जया एक दूसरे से बिछड़ नहीं सकते। तो ऐसे में क्या सत्या देवी का प्लान कामयाब हो पाएगा, ये भी हम आपको वक्त के साथ बता ही देंगे। मुंबई से ज़ारा खान की रिपोर्ट, E24।